तो हेलो दोस्तों, आज के इस Video में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं कि जेपीएससी की तरफ से जो वैकेंसी निकल कर आई है दोस्तों लेखा पदाधिकारी के पद पर, तो उसी से रिलेटेड हम आपको पूरी जानकारी देंगे। अगर आप इस Channel पर नए हैं तो Channel को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले इसी तरह की Video आपको हर रोज मिला करे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो झारखंड लोक सेवा आयोग की तरफ से जो है वैकेंसी आ चुकी है। तो इसमें जो है झारखंड राज्य के नगर विकास एवं आवास विभाग अंतर्गत लेखा पदाधिकारी के रूप में जो है सीधी नियुक्ति होगी। तो आपको बिना स्किप करते हुए Video को अंत तक देखना है, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो नीचे चलते हैं और आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो यहाँ पे जो है पद का जो नाम है लेखा पदाधिकारी के रूप में आई हुई है, यानी कि अकाउंट ऑफिसर के पद पर। इसमें जो है जनरल के लिए सात पोस्ट आई हुई है और एससी के लिए जो है दो और एसटी के लिए चार और बीसी वन, बीसी टू और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए जो है प्रत्येक के लिए एक एक वैकेंसी आई हुई है। और इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो सोलह पोस्ट पर जो है वैकेंसी आई हुई है। और इसमें जो है महिला के लिए एक पोस्ट पर आरक्षित है और यहाँ पे जो है ब्लाइंड एंड लो विजन के लिए एक पोस्ट आई हुई है। तो वेतनमान की बात करें तो चौवन सौ ग्रेड पे पर आपको वेतन दिया जाएगा। और यहाँ पे जो है पद अस्थायी के रूप में है और परीक्षा मान जो अवधि होगी वो दो वर्ष की होगी। और योग्यता की बात करें तो यहाँ पे जो है बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगर आप वाणिज्य, अर्थशास्त्र, गणित और सांख्यिकी किसी भी सब्जेक्ट से जो है स्नातक किए हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि आपके पास सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है वाणिज्य, अर्थशास्त्र, गणित और सांख्यिकी सब्जेक्ट से भी होना चाहिए। तो उम्र सीमा की गणना को जो है एक आठ दो हज़ार पंद्रह से की जाएगी और न्यूनतम उम्र सीमा जो है इक्कीस वर्ष रखा गया है। और अधिकतम उम्र सीमा की बात करें तो यहाँ पे जो है अनारक्षित के लिए पैंतीस वर्ष है और यहाँ पे जो है निःशक्त अभ्यर्थियों के लिए दस वर्ष की छूट है, यानी कि पैंतालीस साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं। पिछड़ा वर्ग अनुसूची टू और पिछड़ा वर्ग अनुसूची वन के लिए जो है सैंतीस वर्ष रखा गया है और अगर आप निःशक्त अभ्यर्थियों में शामिल हैं तो आप सैंतालीस वर्ष तक अप्लाई कर सकते हैं। महिला अनारक्षित अत्यंत पिछड़ा वर्ग एक, अत्यंत पिछड़ा वर्ग दो के लिए जो है अड़तीस वर्ष रखा गया है महिलाओं के लिए। और यहाँ पे जो है निःशक्त अभ्यर्थियों के लिए अड़तालीस वर्ष है, यानी कि दस साल की छूट दी गई है। और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति दोनों के लिए जो है महिला एवं पुरुष के लिए चालीस वर्ष अधिकतम उम्र होगी। और अगर आप निःशक्त अभ्यर्थियों में शामिल हैं तो आपको जो है पचास वर्ष तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे देखते हैं कि सीधी नियुक्ति की जो प्रक्रिया होगी इसको जो है आपको प्रारंभिक परीक्षा सबसे पहले होगी, उसके बाद जो है मुख्य यानी कि लिखित परीक्षा जो है मुख्य होगी, उसके बाद जो है साक्षात्कार आयोजित की जाएगी। लेकिन इसमें जो है आपको लेखा पदाधिकारी के रूप में डायरेक्ट भर्ती मिलेगी, वही जो है सीधी नियुक्ति के रूप में देखा जा रहा है और यहाँ पे दिया भी गया है। और इसमें जो है अगर आपको परीक्षा का स्वरूप के बारे में डिटेल्स में अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको डिटेल्स में बना के देंगे और वहाँ पे जो है पूरी जानकारी हम आपको देंगे। तो नीचे चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे जो है आरक्षण का लाभ दिया गया है और डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, वहाँ से जाके भी आप इसे देख सकते हैं। और यहाँ पे नीचे चलते हैं और परीक्षा शुल्क की सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो है अगर आप अनारक्षित आर्थिक रूप से कमज़ोर नागरिकों का वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस, पिछड़ा वर्ग टू एवं पिछड़ा वर्ग एक श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए जो है छः सौ रुपया चार्जेस रखा गया है। बैंक चार्ज जो है अतिरिक्त लगेगा आपको। अगर आप अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति में शामिल हैं तो आपको जो है एक सौ पचास रुपये चार्ज देना होगा और ये जो है रिफंडेबल नहीं होगा, यानी कि अगर आप इसमें चार्ज भर देते हैं तो आपको जो है वापस से पैसा नहीं मिलने वाला है। तो आवेदन आपको जो है ऑनलाइन करना होगा, यानी कि आवेदन की प्रक्रिया जो कि ऑनलाइन आपको करना है। तो इक्कीस दस दो हज़ार उन्नीस से जो है इसको आप अप्लाई कर सकते हैं और इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। J P S C dot G O V dot in से जाके आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो तिथि की बात करें तो यहाँ पे देखते हैं नीचे दिया गया था, तो यहाँ पे जो है अंतिम जो तिथि होगी वो पंद्रह ग्यारह यानी कि पंद्रह नवंबर दो हज़ार उन्नीस तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो है शुरुआत जो होगी एप्लीकेशन को आप ऑनलाइन करने की वो इक्कीस दस यानी कि कल नहीं परसों से इसकी शुरुआत हो रही है। तो अगर आपको Video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसी तरह की आपको अगर Video चाहिए तो आप हमें Subscribe कीजिए इस Channel को, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले इसी तरह की Video आपको हर रोज़ मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।